अगर आप Terminator 2 मूवी देखे हो तो ये फैक्ट आपके लिए उस मूवी के हीरो आरनर्ड स्नेजनेगर ने केवल 700 वार्ज के डैलक बोले थे उस 700 वार्ज के डैलक को उन्होंने 15 मिलियन डॉलर चार्ज किये थे उस मूवी में उनका एक फैमस डैलक है हस्तलाविस्ता बेबी बोलके वही रिपीट होता है उस वार्ड को मनी के साथ ब्रेक करने से हस्तलाविस्ता बेबी एक डैलक को उन्होंने 85,000 डॉलर चार्ज किये थे यानि इंडियन रुपिस में कहने से 60,35,000 रुपिया स्रिपेक डैलक के लिए चार्ज किये थे फैक्ट नमबर 14 अमरिका के ग्लैंडा ब्लैक्वेल एक महिला के पती हर दिन लोटरी टिकेट के लिए ग्लैंडा ब्लैक्वेल से पैसा लेते थे एक दिन ग्लैंडा ब्लैक्वेल परिशन हुए उस लोटरी में कुछ आने वाला नहीं है बोलके उनके पती को एक सवक सिखाने के लिए एक लोटरी टिकेट खरित के स्क्रेच किये उस लोटरी में उनको 1,000,000 लग गया फैक्ट नमबर 13 क्या आप जानते हो इनसान और बनाना यानि केले के 60% सेम डियने होता है मतलब हमरे बोडी में सभी सेल्स को काम करने के जीन्स इनसान और बनाना का 60% सेम फैक्ट नमबर 12 अगर आपकी हाइट 6.2 से ज़्यादा है तो आप एस्टोनेट्स बन नहीं पाऊगे फैक्ट नमबर 11 जब हम सो के उड़ते हैं और अचनक आस्मान को देखने से हमारे चारों की तरब वाइट डॉट्स उड़ते हुए नजार आते हैं एक्चुली वो हमारे वाइट ब्लट सेल्स है फैक्ट नमबर 10 अगर हमें एक भयानक होरर मूवी को 90 मिनिट्स तक देखने से हमारे बॉड़ी में 200 कैलोरिस कम हो जाता है क्योंकि फिलिम देखने के टाइम में डर की वज़ा हमारे हाटवीट बढ़ जाता है सो कैलोरिस कम हो जाता है फैक्ट नमबर 8 जपान की ATR Computational Neuroscience Laboratories के सैंटिस्ट सक्सेस्पुली एक लेटेस्ट टेकनोलोजी को आविस्कार किये वो टेकनोलोजी ये है कि हमारे ब्रेन में जितने भी आइडियास और थोट्स आते हैं वो सब डिरेक्ट लिक कम्पूटर स्क्रीन में दिखा सकते हैं अमरिका में मोनवाई बोल के एक छोटा सा विलेज है वो इतना छोटा है कि वहां का कुल आवादी स्रिप एक ही है और उनका नाम LC Iler 2004 से पहले उस गाउ में कुछ लोग निवास करते थे 2004 में उनका हस्बन मर गए उसके बाद वहां से सभी लोग चले गए लेकिन इन्हों ने उस गाउं को नहीं छोडे अब तक भी उस गाउं में है आप जानते हो दुनिया का सारी गोल्ड में से 11.2% गोल्ड इंडिया के साधी किया वा औरत के पास है इतना गोल्ड अमरिका, स्विजरलेंड और जर्मानी इन तीनों देश के गोल्ड को कुल मिलाने से भी 11.2% नहीं होगा फैक्ट नमबर फोर एपल, गूगूल, अमाजॉन और माइक्रोसप्ट कमपनिस उनका स्टाट अप को एक छोटा सा गैरेज में किये थे फैक्ट नमबर फ्री जपान में क्रिस्टमस के दिन क्यापसी चिकन खाना उनका बहुत ही बड़ा ट्रेडिशन है क्रिस्टमस के तीन मेहने पहले से ओर्डर दे देते हैं क्यापसी कमपनी को ये येर क्रिस्टमस के आल्मोस डेलिवरी सभी हास्पूल हो गया होगा आप जानते हो MS धोनी एक बार 0.09 सेकेंड में स्टंपिंग किये थे ये टाइम हम आग जपकने के टाइम में से भी कम है और ये वाल्ड रेकर्ड भी है फास्टेस स्टंपिंग एवर बोलके कोई भी कंट्री में बलड डोनेट करने के लिए बहुत कम लोग साब दिल से आते हैं लेकिन स्वेडन में बलड डोनेशन सिस्टम ही अलग है स्वेडन में डोनेट किया हुआ बलड को दूसरे कंट्रीस को भी एक्सपोर्ट करके हल्प करते हैं उतना ही नहीं, blood use करने के time में, blood donor को एक message भी करते हैं, कि आपका blood ये place में इस patient के लिए use कर रहे हैं बोलके, ये एक message ही काफी है ना, blood donor को खुश होने के लिए, And now it's game time, इस game में अगर आप हारने से मेरे channel को subscribe करना होगा, so let's start, ऐसा कौन सा English word है, जो English में हमेशा incorrectly spell किया जाता है, Which English word that always spell incorrectly in English, अगर आपको answer पता है तो मेरे comment box में comment कीजे, अगर आपको नहीं पता है तो मेरे next वीडियो में भी जीतने के लिए कोशिश करना, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजे और शेयर कीजे, ऐसा और इंट्रेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए facts for your channel को subscribe कीजे, Thank you, have a nice day.